बहुत मुश्किल है, देख रहे हो नज़ारा भागीरथी जी का। पुल भी हिल रहा है, वो सारे घाट टूट चुके हैं। क्या भयंकर तबाही हुई है। अबे बाढ़ आ गई थी क्या?
हाँ, इधर सर आ गए।
अच्छा, कब कब?
आज हो गए तीन चार चार
तीन चार दिन। गंगा जल ऐसे लिया जा रहा है यहाँ पे घाट किनारे, बस ये एक जगह बच रही है जी। ये है कुछ नज़ारे अभी यहाँ के। घाट तो सारे टूट ही चुके हैं। जहाँ पे ये रेलिंग लगी हुई ना, यहाँ तो आराम से नहाते थे। तो फ्रेंड्स अभी हैं हम गंगोत्री धाम मंदिर में। कैसे आप यहाँ आ सकते हैं, क्या तरीका है, कैसे दर्शन होते हैं, आने के कौन कौन से तरीके, सस्ता तरीका क्या है, वो पूरी डिटेल इस वीडियो में है। एंड तक देखिएगा इस वीडियो को।
जयकारा वीर बजरंगे,
हर हर महादेव
गंगे मैया की
जय। गंगोत्री धाम पहुंच चुके हैं। गाड़ी पीछे पार्किंग में लगा दी, पार्किंग के रोड साइड ही खड़ी है, इसके आगे गाड़ी नहीं जाएगी। वहाँ बैरिकेड लगा हुआ दिखाता हूँ मैं आपको। बाकी नज़ारे कुछ ऐसे हैं अभी धाम के। देखो जी यहाँ पे हो गया बैरिकेड, इसके आगे गाड़ी नहीं जाएगी। यहाँ बाइक खड़ी है लोगों की, कुछ गाड़ी अंदर पहुँच गई, जो पहुँच गई पहुँच गई।
यहाँ लगाया हुआ है बैरिकेड। हालांकि कुछ गाड़ियाँ बैरिकेड के दूसरी तरफ भी खड़ी हुई हैं, लेकिन फिलहाल दोपहर का समय है, इस समय रास्ता बंद है, पैदल ही आगे जाना पड़ेगा।
व्हील चेयर से जाना है तो उससे जा सकते हैं। दो सौ पच्चीस रुपये एक तरफ किराया, दोनों तरफ का चार सौ पचास, डंपिंग जोन से मंदिर तक। तो फ्रेंड्स गंगोत्री धाम पहुंच चुके हैं। आसपास में काफ़ी गाड़ियाँ खड़ी हैं और वो सामने आप गेट देख रहे हो, वो ही है जी गंगोत्री धाम का मुख्य द्वार। नया बन गया है, दो साल पहले आया था मैं, तब इतना बढ़िया गेट नहीं था, अब अच्छा गेट बन गया है। ये सब गाड़ियाँ खड़ी हैं, रोड साइड ही खड़ी हो जाती हैं गाड़ियाँ।
हालांकि गंगोत्री धाम में एक काफ़ी बड़ी पार्किंग भी है, मैं दिखाता हूँ आपको।
तो फ्रेंड्स ये है गंगोत्री की पार्किंग, देख रहे हो कितनी बड़ी पार्किंग है। गाइस गाड़ी हमारी पार्किंग में नहीं है, हमने रोड पर ही छोड़ दी। छोटे छोटे यहाँ पर दुकानें बनी हुई है। ये है मुख्य द्वार गंगोत्री धाम का।
ये है मेन गेट गंगोत्री धाम का। और गेट के अंदर ये जो आप बोलेरो गाड़ियाँ खड़ी देख रहे हैं, ये वही गाड़ियाँ हैं जो उत्तरकाशी और गंगोत्री के बीच में चलती हैं शेयर टैक्सी के रूप में। और उसके बाद यहाँ पर एक और बैरिकेड है, एक चेक पोस्ट बना हुआ है। यहाँ पर गंगोत्री धाम में दर्शन करने के लिए टोकन का वितरण किया जाता है, जो पूरी तरह से निःशुल्क है। चलिए यहाँ चलते हैं और मंदिर के लिए टोकन ले लेते हैं। हालांकि अभी उतनी ज़्यादा भीड़ नहीं है, लेकिन ज़्यादा भीड़ होती है तो टोकन लेना बहुत ज़रूरी होता है। हम अभी भी ले लेते हैं।
भैया बना दो टोकन वगैरह। तो जी रजिस्ट्रेशन भी हो गया, टोकन भी बन गया, मंदिर में दर्शन करने जा रहे हैं।
ये आ गया गंगोत्री धाम का दूसरा गेट और उसके आसपास में काफ़ी सारे होटल्स, धर्मशालाएं बन चुकी हैं, रुकने की अच्छी खासी व्यवस्था है यहाँ पे। और ये है गंगोत्री धाम का मुख्य बाजार।
तो गाइस ये आ गया गंगोत्री धाम का बाजार। मतलब गेट से एंट्री करते हैं ना, मंदिर तक जाने वाला जो रास्ता वही गंगोत्री धाम का मुख्य बाजार है। सबसे अच्छी बात, आप मंदिर तक जाते वक्त खरीदारी कर सकते हो और वापस आते वक्त भी कर सकते हो।
कैन ले लिए जल के लिए, क्योंकि गंगोत्री आए और गंगोत्री से गंगा जल ना लेके जाए तो फिर क्या फ़ायदा। देखो जी खाने पीने के लिए ढाबे वगैरह यहाँ बहुत है, रुकने के लिए होटल्स भी हैं अब तो यहाँ पे। बाकी फूल प्रसाद ये सब दुकानें आप देख ही रहे हैं, बहुत है।
गंगोत्री धाम के बाजारों में खान पान की बात करें तो यहाँ पर नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन दोनों तरह का खाना मिल जाता है। इसके अलावा यात्रा से संबंधित कोई भी खरीदारी आपको करनी है तो यहाँ आपको सभी चीज़ें मिल जाएंगी। साथ ही यहाँ पर मेडिकल शॉप, फूल प्रसाद की दुकानें, ढाबे, रेस्टोरेंट और गेस्ट हाउस और होटल्स बने हुए हैं।
तो फ्रेंड्स ये है देखो बाजार, काफ़ी बढ़िया बाजार है चारों धाम में, काफ़ी बढ़िया बाजार है बद्रीनाथ धाम का और गंगोत्री धाम का। बाकी केदारनाथ धाम और यमुनोत्री धाम में बाजार देख रहे हो, गर्जना, गंगा जी की गर्जना सुनो, और पास से तो कुछ और ही तगड़ी गर्जना सुनाई पड़ रही है भागीरथी जी की। देखो ऊनी कपड़े भी ले सकते हो, शॉल वगैरह। यहाँ से हो गए दो रास्ते, एक रास्ता जाएगा घाट की तरफ और एक रास्ता जाएगा मंदिर की तरफ। राइट वाला घाट की तरफ, लेफ्ट वाला मंदिर की तरफ।
यहाँ मैं देख पा रहा हूँ कि एक बोर्ड लगा हुआ है जिस पर व्हील चेयर किराया दर लिखी हुई है। मैंने पहले भी आपको बताया था, अगर आप गंगोत्री धाम में व्हील चेयर से जाना चाहते हैं, आप सीनियर सिटीजन हैं, दिव्यांग हैं, तो व्हील चेयर की व्यवस्था यहाँ पर मौजूद है। एक साइड से दो सौ पच्चीस रुपये चार्ज करते हैं, दोनों साइड से चार सौ पचास रुपये चार्ज करते हैं। डंपिंग जोन से गंगोत्री मंदिर दर्शन और उसके बाद वापस डंपिंग जोन तक। अगर आप गंगोत्री धाम के फर्स्ट गेट से, जो मैंने पहला गेट आपको दिखाया था, वहां से इस यात्रा को करते हैं तो सौ रुपये व्हील चेयर वाला लेगा एक साइड से। अगर दोनों साइड का करते हैं तो दो सौ रुपये में व्हील चेयर वाला आपको दर्शन कराकर वापस वहीं पर ड्रॉप कर देगा। सीनियर सिटीजन और दिव्यांगों के लिए यहाँ पर ये अच्छी व्यवस्था है।
बहुत मुश्किल है, देख रहे हो नज़ारा भागीरथी जी का, विकराल रूप है पूरा, पूरे विकराल रूप देखने के लिए मिल रहा है भागीरथी जी का गंगोत्री धाम में। ये जो पुल देख रहे हो ना आप लोहे का, इस पुल को पार करके गंगा जी के दूसरी छोर पे पहुंच जाएंगे भागीरथी जी के, और वहां पे भी होटल्स वगैरह हैं। ये देखो आप नज़ारा, कितना तेज बहाव है, कितना तेज प्रेशर है भागीरथी जी का, मतलब देखकर ही डर लग रहा है। पुल भी हिल रहा है, कितना तेज बहाव है। चलो चलते हैं आगे, लेके चलता हूँ आपको घाट पे।
देख रहे हो ये जो नज़ारा आप देख रहे हो ना, ये घाट जो टूटे हैं, दो तीन दिन पहले यहाँ पर भयंकर जल आया था ऊपर से, ये सारी जगह जल से भर गई थी। चलो आगे चलते हैं। यहाँ तो नहाने का सारा सिस्टम ही ख़त्म हो गया है, घाट सारा ख़राब हो चुके हैं। यहाँ पर सब जल आ गया था, वो सारे घाट टूट चुके हैं। क्या भयंकर तबाही हुई है। अबे बाढ़ आ गई थी क्या है भैया?
हाँ हाँ इधर सारा आगे।
अब से कब कब?
आज हो गया तीन चार चार चार।
तीन चार दिन। तो अभी कहीं है घाट बना हुआ कहीं?
हाँ, अब तो उधर आगे जाओ, नहीं होगा सर क्या बनाया सारा खत्म हो गया।
वहां से जल वल लेना हो तो कहाँ से लेंगे?
हाँ हाँ आगे जाओ, आगे सब भर रहे हैं वहाँ।
अच्छा अच्छा, चलो।
आगे जाओ, सबसे आगे वहाँ।
पहले आए थे हम यहाँ पर, नहाए थे हम।
पिछले कुछ दिनों में यहाँ पर गंगा जी का जलस्तर बहुत ज़्यादा हो गया था। यहाँ पर जो आप चेंजिंग रूम बने हुए देख रहे हैं, ये सारे चेंजिंग रूम डूब गए थे। आरती स्थल जो यहाँ पर बना हुआ है वो भी पूरी तरह से पानी में डूब गया था। सारे घाट लगभग टूट चुके हैं, जे सी बी यहाँ पर लगी हुई है। ये आसपास में जो आप नज़ारा देख रहे हैं, ये पूरा परिसर पानी से डूब गया था।
देख रहे हो यहाँ गंगोत्री धाम में कितनी ज़बरदस्त तबाही मची थी। ये पिछले चार पाँच दिन पुरानी ही बात है। जे सी बी से काम चल रहा है, अब इस घाट को दोबारा बनाया जाएगा।
ये जो मंदिर आप देख रहे हैं, इस मंदिर तक पानी पहुंच चुका था। इतना ज़्यादा भागीरथी नदी में जलस्तर बढ़ गया था पिछले तीन चार दिनों में।
देखो यहाँ लोग नहा रहे हैं और उसके बाद जल भी यहाँ से ही ले सकते हैं। फिलहाल घाट कोई नहीं है, सब टूट चुके हैं। अभी कितना समय लगेगा घाट बनने में ये तो नहीं पता, लेकिन फ़िलहाल स्थिति यही है। करते हैं कोशिश जल लेने की।
पानी का बहाव बहुत ज़्यादा तेज़ है। यहाँ पर जल लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इतना तेज़ बहाव है कि नदी के अंदर पैर रखना ही समझो नामुमकिन है। ये है घाट के आसपास का नज़ारा। सारे घाट टूट चुके हैं। आप देख ही रहे होगे कितना तेज़ बहाव है इस समय भागीरथी नदी का।
तो भाई लोगों गंगा जल ले लिया है, ठीक है। देखो गंगा जल ऐसे लिया जा रहा है यहाँ पे घाट किनारे। बस ये एक जगह बच रही है जहाँ पे यहाँ पे कुछ लोग नहा भी रहे हैं और गंगा जल भी ले रहे हैं। ये बोतल भरनी कैडी हो रही है भाई साहब। मैं सच बताऊँ ना, बर्फ से भी ज़्यादा ठंडा जल है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा। ठीक है जी, ये है कुछ नज़ारे अभी यहाँ के। घाट तो सारे टूट ही चुके हैं, तो जल देखिए अब कहाँ तक आ रहा है। वरना जहाँ पे ये रेलिंग लगी हुई ना, यहाँ तो आराम से नहाते थे, और यहाँ पर अब जल ऐसा है कि नहाना तो भूल ही जाओ। दूसरी चीज़ है कि घाट सारे टूट ही गए हैं। चलो जी मंदिर चलते हैं, दर्शन करते हैं, आपको भी कराते हैं।
चलो अभी चलते हैं मंदिर में दर्शन करने के लिए।
मुख्य घाट के पीछे से ही एक रास्ता मंदिर तक जाता है, अभी मैं उसी रास्ते पर हूँ। ये जो नज़ारा आप देख रहे हैं ये मंदिर परिसर का है, सामने है गंगोत्री धाम का मुख्य मंदिर।
तो फ्रेंड्स अभी हैं हम गंगोत्री धाम मंदिर में, मेरे पीछे है मुख्य मंदिर। देखो जी यहाँ लगी हुई है लाइन दर्शन करने वाले सभी श्रद्धालुओं की। चलिए लाइन में लगते हैं और करते हैं दर्शन।
ये है गंगोत्री धाम मुख्य मंदिर के आसपास का परिसर। अभी काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है क्योंकि रेनी सीजन है, बहुत ज़्यादा श्रद्धालु अभी यहाँ पर नहीं पहुँच रहे हैं।
मंदिर के ठीक बाहर ही पंजाब नेशनल बैंक का ए टी एम भी है, वो है मंदिर। गर्भगृह का फोटो लेना सख्त मना है, साफ साफ लिखा हुआ है, यानी मंदिर के अंदर हम कैमरा नहीं चला पाएंगे।
बोल गंगे मैया की
जय। चलो जी लाइन पूरी हो गई है, मंदिर के पास ही पहुंच चुके हैं अभी हम। काफ़ी फास्ट दर्शन हो रहे हैं।
बोल बम बोल बम बोल बम बोल बम, जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव।
बम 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 बम, हर हर महादेव। मंदिर खुलने का समय प्रातः चार बजे, दर्शन समय प्रातः छह बजे, भोग समय प्रातः नौ बजे, सायकालीन आरती साय सात पैंतालीस पर और सायकाल भोग रात्रि आठ बजे। तो भाई जी दर्शन बहुत बढ़िया हुए हैं, दर्शन करके अभी जस्ट बाहर आए हम। तो देख लो भाई लोगों, ये लाइन लगी हुई है यहाँ पे मंदिर में दर्शन करने के लिए, वो मंदिर है। यहाँ लाइन में लगोगे तो मुश्किल से दस पंद्रह मिनट में नंबर आ जाएगा, दस मिनट में आ जाएगा, पंद्रह तो मिनट ज़्यादा बोल दिए मैंने, मतलब बहुत तेज़ी से दर्शन कराए जा रहे हैं। मौसम हो गया बहुत ठंडा। कुछ फोटो क्लिक करें ना, इंस्टाग्राम पे देख लेना आप, होंगे हैंडल स्क्रीन पे दिख रहा होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको।
जयकारा वीर बजरंगे,
हर हर महादेव,
गंगे मैया की बोल शंकर भगवान की
जय जय। चलते हैं अभी।
गंगोत्री धाम के मुख्य मंदिर में दर्शन करने के बाद भी कुछ दूसरे अलग मंदिरों में भी दर्शन करने जरूर जाना चाहिए। मैं आपको वहाँ भी लेकर चलता हूँ। यहाँ सामने एक हनुमान मंदिर है, आपको भी यहाँ जरूर आना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर विशेष पूजा की रसीद भी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। आपको अगर गंगोत्री धाम में कोई विशेष पूजा करानी है तो आप यहाँ करा सकते हैं।
उधर है शिव मंदिर, शिवालय।
ये शिव मंदिर में चलते हैं,
चलिए शिव मंदिर में चलते हैं, आपको दर्शन कराते हैं। यहाँ मंदिर के मुख्य द्वार पर ही नंदी महाराज की मूर्ति मौजूद है और उसके सामने ही एक छोटा सा गेट है भगवान शिव के मंदिर का। यहाँ पर मान्यता है कि गंगोत्री धाम में भागीरथी जी का जल लेने के बाद यहाँ मौजूद शिवलिंग पर जलाभिषेक जरूर करना चाहिए।
जलाभिषेक भी कर दिया, जल भी चढ़ा दिया हमने गंगोत्री में शिव जी पर। तो गंगोत्री धाम में भी दर्शन हो गए, शिव जी मंदिर में भी दर्शन हो गए, जल भी चढ़ा दिया। उधर गंगा जी का मुख्य घाट है। यहाँ कुछ मंदिर के दर्शन के बारे में लिखा गया है कि स्नान पश्चात कैसे दर्शन होते हैं, कहाँ कहाँ दर्शन होंगे, और गंगोत्री की प्रमुख विशेषताएं भी यहाँ लिखी गई हैं। मुख्य मंदिर से प्रमुख स्थलों की दूरी भी यहाँ पर मेंशन की गई है।
गंगोत्री धाम में दर्शन करने के बाद यहाँ पर कुछ दूसरी जगहों पर भी आप जा सकते हैं। उनमें से एक है यहाँ मौजूद हनुमान मंदिर जो मैंने आपको दिखाया। उसके बाद आप शिव मंदिर में भागीरथी जी का जल लेकर जलाभिषेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक सूर्य कुंड भी है जो पाँच सौ मीटर की दूरी पर है। यहाँ पर गौरी कुंड है जो एक किलोमीटर की दूरी पर है। पांडव गुफा देखने के लिए आप यहाँ से दो किलोमीटर दूर जा सकते हैं। रुद्रगंगा भी यहाँ से करीब दो किलोमीटर की दूरी पर है। और पुल पार करने के बाद आप केदार गंगा के भी दर्शन कर पाएंगे, जिसकी दूरी मुख्य मंदिर से मात्र तीन सौ मीटर है। आप चाहे तो इन सभी जगहों पर भी जा सकते हैं।
और ये है विशाल घंटा, बजा दे बेटा, बजा दे जोर से। ये ये बात, पीछे आओ।
वीर बजरंगे,
हर हर महादेव, हर हर महादेव।
वीर बजरंगे,
पिछले कुछ दिनों में गंगोत्री धाम में भागीरथी जी का जल स्तर इतना ज़्यादा बढ़ा है कि पूरे घाट टूट चुके हैं, मंदिर तक भी पानी पहुंच चुका था। शायद यही एक बहुत बड़ा कारण है कि यहाँ पर अभी श्रद्धालुओं की भीड़ भाड़ देखने के लिए नहीं मिल रही है।
चलो जी आगे चलते हैं और कुछ नज़ारा दिखाते हैं आपको गंगोत्री धाम के। ये है प्रतीक्षालय, यहाँ पे लकड़ी का ना नया गेट तैयार किया जा रहा है, ये देखो। और यहाँ के तीर्थ पुरोहितों के रहने का प्रबंध यहाँ पे, उनका आवास यहाँ पे। और ये लकड़ी का जो गेट बन रहा है ना, ये बहुत सुंदर लगने वाला है।
नया कंस्ट्रक्शन काम हो रहा।
हाँ
ये पाइन की लकड़ी है, देवदार की।
देवदार हुए, बढ़िया लग रही है। चलो
यह है गंगोत्री धाम के मुख्य द्वार के बाहर का बाजार। अगर आप कुछ खरीदारी करना चाहते हैं तो मंदिर आते वक्त या मंदिर से वापस जाते वक्त कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, गंगोत्री धाम के बाज़ार में है, बहुत अच्छा बाज़ार है, ख़रीदारी करनी है कर सकते हो कुछ भी। और फूड के लिए भी काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है, अच्छी जगह, मतलब मन लगता है। अगर आप आते हैं तो एक दिन रुक सकते हैं, होटल्स वगैरह भी यहाँ बहुत है।
यार ड्राई फ्रूट्स की बहुत दुकानें हैं यार यहाँ पे, होटल अच्छे बन गए हैं यहाँ पे खाने पीने के लिए। गंगोत्री धाम में बैठे हैं, खाना पीना तो हो गया था हमारा धराली में, लेकिन अभी ना जलेबी मंगा ली है गर्मा गर्म। देखो जी, ये देखो जलेबी, जलेबी खा लेते हैं।
ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, यहाँ से एक पैदल रास्ता जाता है गोमुख के लिए। रास्ते में भी कई अलग अलग पड़ाव हैं, जैसे चीड़वासा, उसके बाद भोजवासा और फिर उसके बाद आप गोमुख दर्शन कर पाएंगे। ये ट्रैक भी काफ़ी एडवेंचर से भरा है। यहाँ से गोमुख की दूरी करीब अट्ठारह किलोमीटर है, जो एक पैदल मार्ग है।
क्या कह रहे हो, रात को रुक कर सुबह गोमुख जाओगे?
गंगोत्री धाम पहुंचने की बात करें तो यहाँ पहुंचना भी बहुत आसान है। हरिद्वार और ऋषिकेश से डायरेक्ट बस चलती है, जिसमें आठ सौ से एक हज़ार रुपये देकर आप गंगोत्री धाम पहुंच जाएंगे। खास बात यह है कि गंगोत्री धाम में कोई पैदल ट्रैकिंग नहीं है। हाँ, अगर आपको गौमुख जाना है तो उसके लिए आपको अट्ठारह किलोमीटर पैदल ट्रैक करना पड़ेगा। आप शेयर टैक्सी से भी यहाँ आ सकते हैं। हरिद्वार और ऋषिकेश से आपको शेयर टैक्सी उत्तरकाशी तक मिलेगी, उत्तरकाशी से आपको दूसरी शेयर टैक्सी मिल जाएगी। तो दो शेयर टैक्सी के थ्रू आप यहाँ गंगोत्री धाम में दर्शन करने आ सकते हैं। इस सब में भी करीब आपका एक हज़ार से बारह सौ रुपये खर्च हो जाएगा। आप अपनी बाइक या कार लेकर भी यहाँ आ सकते हैं अगर आपको पहाड़ों पर ड्राइव करने का एक्सपीरियंस है तो।
कल ज़्यादा भीड़ होगी यहाँ पे, है ना? हम कल के दिन आए थे पिछली बार जब आए हैं, देखिए कितनी बाइक ही बाइक थी।
हाँ हाँ, और आज के, हाँ आज के दिन हम सुबह निकले।
आज के दिन हम निकल गए थे इसलिए भीड़ ज़्यादा थी। कल कल रही होगी यहाँ पे बहुत भीड़, कल परसों बहुत भीड़ रही होगी, कल तो ज़्यादा ही रही होगी बाइक वालों की। हर धाम पे आके हम शिलाजीत ही लेते रहेंगे। <laughs> पूरी खुशबू आती है ना इसमें से, तुम का देखो, उठा के देखना, मस्त लगेगा। दिखाना, देखो खुशबू, कस्तूरी की खुशबू,
आयुर्वेदिक खुशबू। हिरन को मार के निकालते हो
खुशबू बस ऐसे रखने से आ जाएगी, बार बार सूंघनी पड़ेगी खुशबू के लिए।
उपयोग क्या है? ना, वो उसके लिए भी अच्छी रहती है धन दौलत के लिए, मतलब तिजोरी में रख दो।
कितने की है ये?
कितने की?
दो सौ। फ्रेंड्स ये थी हमारी गंगोत्री धाम की यात्रा। अभी हमारा प्लान ये है कि गंगोत्री धाम में रात को नहीं रुकेंगे, रुकेंगे तो धराली रुकेंगे, क्योंकि सुबह को हर्षिल घूमने जाना है हमें। तो चलते हैं अभी गाड़ी में, एक गाड़ी है, एक गाड़ी है, ठीक है, इधर हमें जाना है।
तो ये थी हमारी गंगोत्री धाम की यात्रा। अब आगे की यात्रा और भी शानदार होने वाली है, क्योंकि अब हम हर्षिल, बागोरी, धराली जैसे उत्तराखंड की खूबसूरत जगहों पर जाएंगे। वहां आप कैसे आ सकते हैं, कैसे घूम सकते हैं, कहां कहां घूमने जाना चाहिए, कितना खर्चा होगा, वो आपको आने वाले एपिसोड्स में देखने के लिए मिलेगा। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। शेयर जरूर करिएगा उन सभी लोगों के साथ जिन्हें घूमने का शौक है, क्या पता इस वीडियो से उनकी कुछ हेल्प हो जाए। तो फिर मिलेंगे आपसे एक नए एपिसोड में आगे की जर्नी के साथ। तो अभी के लिए बाय, बहुत बहुत धन्यवाद।